काफी टाइम बाद मैंने एक Anime Series कंप्लीट की है। Attack on Titan जो थी वो एक लास्ट मेरी Anime Series रही थी। फाइनल सीजन का सेकंड सेकंड पार्ट जो चल रहा था वही मैंने देखा था। उसके बाद ना मैंने कोई एनिमे मूवी या फिर Anime Series मैंने नहीं देखी है, यही देखी है। तो आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे my senpai is annoying anime series के बारे में। टोटल इस Anime Series के अंदर बारह एपिसोड है और हर एपिसोड तकरीबन जो है वो तेईस मिनट के आसपास है। अगर इनका आउट्रो इंट्रो अगर आप हटा देते हो तो एपिसोड 19 मिनट के आसपास आ जाता है, 19 या 20 मिनट के आसपास आ जाता है। अब टोटल टाइम कैलकुलेट कर लेना कि इस Anime Series को देखने के लिए आपको कितना टाइम देना पड़ेगा। अब यहां पर इस सीरीज की कहानी की चर्चा कर लेते हैं। एक लड़की है जिसका नाम है इगारासी। एक्चुअल में वो एक अडल्ट है, मतलब फुल एक अडल्ट जो होती है ना वो है। इसकी हाइट ज्यादा नहीं बढ़ी है, हाइट इसकी कम रह गई है। बहुत एक बढ़िया सा कॉन्सेप्ट मुझे लगा ये हाइट शॉर्ट रहने का जो इन्होंने एक पॉजिटिव वे में जो दिखाया, मुझे बहुत पसंद आया इसके अंदर। तो ये एक कंपनी में काम करती है, यहाँ पर एक इसका सीनियर होता है Takeda, बड़ी मुश्किल से मैंने इसका नाम याद किया, Takeda, जो इसका एक सीनियर होता है और इसी को Senpai कहा गया है। एक्चुअल में जापानीज के अंदर जो टीचर या जो सीनियर होता है उसको Senpai कहा जाता है। मतलब देख रहे हो, रिसर्च करके भी आया हूं सारी चीजों को। तो इगारासी अपने Senpai को, मतलब कुछ Senpai की बातों को पसंद नहीं करती है। जैसे कि जो इसका Senpai है वो काफी ज्यादा हाइट उसकी काफी ज्यादा है, ये इसकी हाइट बहुत कम है। एक्चुअल में जो इसका Senpai इसको बच्चों के तरीके से ट्रीट करता है और ये चाहती है कि मैं बच्ची नहीं हूँ यार, मैं अपना काम कर रही हूँ, एक कंपनी में जॉब कर रही हूँ, हर काम में बहुत मेहनत से करती हूँ और एक्चुअल में बहुत मेहनत बहुत लगन से अपना काम करती हुई आपको दिखेगी। तो ये नहीं चाहती कि इसको बच्चों के तरीके से ट्रीट करते हैं करें मतलब, लेकिन इसका जो Senpai है वो इसको बच्चों के तरीके से ट्रीट करते हैं, जो इसको बिल्कुल पसंद नहीं आता। उसका हंसना इगारासी को पसंद नहीं आता क्योंकि बहुत अजीब, बड़ा ही भयानक तरीके से वो हंसता है। तो कुछ चीजें इसमें हमें दिखाई गई हैं। ये पूरी सीरीज जो है वो इगारासी की लाइफ हमें देखने को मिलती है, वो कैसे जी रही है। सीरीज के अंदर कोई सस्पेंस नहीं है, कोई इमोशनल एंगल इसके अंदर नहीं डाला गया है। एक लाइट हार्ट एक Anime Series मैं कह सकता हूं। आप बस देखेंगे, फील करेंगे कि हाँ कुछ अच्छा चल रहा है, और ऐसा नहीं है कि आप इसके आदी ही हो जाएंगे, एडिक्ट ही हो जाएंगे, आप बिना देखे रह नहीं पाएंगे। जैसे मैंने इस सीरीज को कंप्लीट किया है, कभी मैंने इसके दो या तीन एपिसोड देख लिए, अगले दिन नहीं देखे, फिर मन किया फिर इसको मैंने देख लिया। तो ऐसे मेरा मतलब ब्रेक कर करके मैंने इस सीरीज को देखा। और ऐसा नहीं है कि मेरा बिल्कुल इंटरेस्ट खत्म हो गया था, मैं देखने का मन कर रहा था अगले दिन या फिर एक दिन बाद, तो मैंने इस सीरीज को कंप्लीट ऐसे किया है। तो मुझे पसंद आई है, लाइट हार्ट जैसे मैंने कहा है, आप रिलैक्स हो जाओगे, स्माइल आपके चेहरे पर रहेगी, तो ऐसा फील आपको ये देने वाली है।
तो सबसे पॉजिटिव चीज या सबसे अच्छी चीज जो मुझे इस Anime Series की पसंद आई है वो है इगाराशी का जैसे बिहेवियर अपनी हाइट को लेकर दिखाया गया, एक पॉजिटिव बिहेवियर इसमें दिखाया गया, मुझे बहुत पसंद आया। लोग उसको कहते भी हैं कि तेरी हाइट शॉर्ट है, या फिर उसके यहाँ पर कमेंट हमें देख सुनने को भी मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर इगाराशी को कोई फर्क नहीं पड़ता है। उसने अपनी जैसी लाइफ जीनी है वो वैसे बेबाक तरीके से जी रही है, जिसको मतलब इसको पसंद करना है, मैं खैर मैं ज्यादा डिटेलिंग में नहीं जाऊंगा। तो यहां पर इगाराशी का जो आपका पॉजिटिव एटीट्यूड देखने को मिलेगा वो वास्तव में एक मतलब इंस्पिरेशनल या फिर एक अच्छा सा कह सकते हैं, मुझे वो बहुत बहुत ज्यादा वो पसंद आया है। इगाराशी के अलावा जो इसके कलीग हैं उनकी भी थोड़ी बहुत हमें लाइफ दिखाई जाती है। एक करेक्टर है काजामा, कजा, काजामा, कजामा जो भी है, वो काफी ज्यादा फनी है, मतलब मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा वो, जिस तरीके के उसके एक्सप्रेशन बाहर आते हैं, काफी नोटी एक्सप्रेशन रहते हैं, तो वो मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया। पूरी ओवरऑल सीरीज के बारे में बात करूं, देखो कमियां हैं इस सीरीज के अंदर। फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे एक करेक्टर डेवलपमेंट शायद रिक्वायरमेंट नहीं होगी इन्होंने सोचा, बट मुझे चाहिए था कि यार थोड़ा बहुत करेक्टर डेवलपमेंट इगाराशी के ऊपर किया जाए कि वो कैसे अपने लाइफ के अंदर आगे बढ़ी है, थोड़ा बहुत उसके बारे में हमें दिखाया जाता तो काफी बेटर रहता, वो चीजें नहीं आई। और पूरी सीरीज अभी खत्म हो चुकी है, मतलब बारह एपिसोड आए हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि पूरी बारह एपिसोड के अंदर ये मतलब बिल्कुल ही मतलब इसके बाद कोई सीजन नहीं आएगा, ऐसा नहीं हो सकता। कहानी इसमें खत्म नहीं होती है बारह एपिसोड के अंदर, कोई कंक्लूजन नहीं निकलता है ये सीरीज क्यों बनाई गई है। तो मुझे लगा कि इसका सेकंड सीजन आएगा, तो मैंने सर्च करना स्टार्ट किया इसका सेकंड सीजन कब आने वाला है। कोई ज़्यादा अच्छी न्यूज़ मुझे नहीं मिली, जितना मुझे पढ़ने को मिला बस यही कि इतना ज़्यादा लोगों के अंदर क्यूरियोसिटी या फिर इस सीरीज़ के अंदर इतना कुछ नयापन नहीं था, या फिर कुछ इस सीरीज़ के अंदर ऐसा कुछ नहीं है कि जिसको लेकर आगे की कहानी बनाई जा सके। फिर भी यहाँ पर इसके मेकर्स ने कहा है कि 2024 तक, 2024 के मिड में जाके इसका सेकंड सीजन आ सकता है। इतना वेट भाई, Attack on Titan वाले इतना वेट नहीं करवा रहे हैं, ये पता नहीं क्यों करवा रहे हैं। इतनी एनिमेशन भी कोई भयानक नहीं बनानी है कि आपको बहुत अलग ही लेवल की या अलग ही लेवल की इसमें स्टोरी आपको, तो इतना इतना टाइम पता नहीं मुझे नहीं लगता क्यों लगा रहे हैं। थोड़ा बहुत ये नेगेटिव मुझे लगा। करेक्टर डेवलपमेंट बेशक इसके अंदर होनी चाहिए थी, कुछ चीज़ों को इसके अंदर स्किप किया जा सकता था। जैसे इसके अंदर एक इलेवन एट्थ या नाइन्थ एपिसोड आता है जो मुझे थोड़ा बहुत ड्रैग करता हुआ लगता है, वो कोई जरूरत नहीं थी, बट फिर भी इसके अंदर डाला गया है। कुछ एक एपिसोड हटाते तो काफी और अच्छा रहता, उसकी जगह कुछ नए ऐड करते। मैं ये नहीं कह रहा कि दस ही एपिसोड रखते, बारह एपिसोड रखते, लेकिन कुछ अच्छा इंटरेस्टिंग इसके अंदर ऐड कर देना चाहिए था। तो मेरी तरफ से इस Anime Series को मैं देना चाहूंगा six out of ten. One time आप इसको कंसीडर कर सकते हैं। इंग्लिश डब में भी है, इंग्लिश सबटाइटल में भी है। मैंने इसको जापानीज डब मतलब जापानीज लैंग्वेज में ही देखा है, या नीचे सबटाइटल मुझे आ रहे थे, क्योंकि मुझे जो एक फीलिंग चाहिए होती है ना, एक जो उनकी रीजनल लैंग्वेज में आती है, जो उनकी भाषा के अंदर आती है, वो मुझे फील करनी थी। तो इसलिए मैं ज़्यादातर उनको जापानीज लैंग्वेज के अंदर ही देखता हूँ, सबटाइटल अपने चल रहे होते हैं, तो मैं मुझे वो पसंद है। आप अपने विचार रख सकते हैं कि आपको कैसे देखना पसंद है। और अगर आप लोगों ने Anime Series देख रखी है तो प्लीज़ कमेंट करना कि आप लोगों को कैसे लगे। अगर नहीं देखी तो मैं फिर से कह देता हूँ, वन टाइम कंसिडर आप इसको कर सकते हैं। कईयों को पसंद आ सकती है, कईयों को नहीं आ सकती है। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।